कहानी यूँ है कि विक्रम राजकुमार राव, जो एच I T अर्थात होमिसाइड इन्वेस्टिगेटिव टीम का अफसर है, जिसके अतीत से कुछ घटना जुड़ी है और वह उससे जूझता रहता है। वास्तव में उसके आँखों के सामने किसी की हत्या कर दी गई थी, जिसके कारण वह थोड़ा सा तनावग्रस्त स्थिति में हमेशा रहता है। उसकी ऐसी हालत को देखकर उसकी प्रेमिका नेहा और उसके डॉक्टर सलाह देते हैं कि वह ऑफ़िस से कुछ दिनों की छुट्टी लेकर घर में समय बिताए। जब वह छुट्टी पर होता है, उसे पता चलता है कि उसकी प्रेमिका नेहा सान्या मल्होत्रा मिसिंग है। यही नहीं, एक और लड़की जिसका नाम प्रीति है, वह भी गायब है। दोनों के मिसिंग केस को सुलझाते सुलझाते विक्रम को कई बार ऐसा लगता है कि दोनों केस में कुछ समानता है और उसे कई लोगों पर शक भी होता है, परंतु केस सुलझाना इतना आसान नहीं था। यह फ़िल्म करीबन ढाई घंटे की है और सबने अपनी भूमिका बाखूबी से निभाई है। मज़े की बात यह है कि प्रत्येक किरदार को देखते ही सस्पेंस से भरा नज़र आता है। इंटरवल के पहले तक कहानी एक दूसरे से जुड़ी है और काफ़ी दमदार है, पर इंटरवल के पश्चात थोड़ी सी ढीली पड़ गई है। कहानी की पटकथा लिखी है शैलेश कोलो, कोलानू ने की संवाद गिरीश कोहली के हैं। एस मणिकंदन की सिनेमाटोग्राफी कहानी में कुछ नयापन जोड़ने की कोशिश की है। गैरी बी एच की एडिटिंग फ़िल्म का एक पॉजिटिव पक्ष है। अगर अभिनय की बात करें तो राजकुमार राव भले ही देखने में बहुत ही साधारण व्यक्तित्व के मालिक हैं, पर एक्टिंग काफ़ी अच्छी करते हैं, काफ़ी दमदार करते हैं। उनका रफ एंड टफ किरदार उन्होंने बहुत ही सुंदर तरीके से अपनाया है, बहुत ही सुंदर तरीके से किया है। सान्या मल्होत्रा कोई खास नहीं लगती है। इनफैक्ट शिल्पा शुक्ला, दिलीप ताहिल, मिलिंद गुना जी जैसे कलाकारों ने भी कोई खास अभिनय नहीं दिखा जाए। देखा जाए तो the hit first case एक बेहतरीन फ़िल्म बनते बनते रुक गई। हाँ, राजकुमार राव की अदाकारी के लिए हिट को तीन स्टार अवश्य दिया जा सकता है। तो Radio Hindustan के मेरे दोस्तों, Filmistan के गॉसिप में आज के लिए बस इतना ही। अब अनुमति दें Uma Prabhakaran को। इसी प्रकार फिर मिलूँगी नए नए फिल्मी गॉसिप किस्से कहानियों के साथ। तब तक करते रहें काम और सुनते रहें Radio Hindustan. दोस्तों जाते जाते एक बात अवश्य कहूँगी, पानी बचाएँ, पानी बचाना सिखाएँ, पेड़ लगाएँ और पेड़ लगाना भी सिखाएँ।